के आज चीज में बार-बार क्यों कहे रही हूं घर में घाई राकन की अब आर थोड़ा दिन पेली दिवाली गुई बहु घयर हो थीजिदीन काई हो माता मैंने इमान दर्यों हाथ खड़ा करो किरी किरी गर में गोर्दन गा लिए गाई का गोबर को गाई रहे गोबर को भेंश की गारनेटी को नहीं हाँ देखो तीन माता मैंने हाथ खड़ा करिया गाई का गोबर को गोर्दन गा लिए बाग इस सबां के गर में जाए विचार करो आप संस्कर्ति ना खराब कर रहे हैं काई मतलब इर्पीचत गोर्दन गालोई मतिना बेंश का पोट्रा घर कामी चाती मात अकुल्ड देपरांद काई सब इत गरा मैं गोर्दन बूझ लियो मैं हीटा हुआ कर दियार दो काचरार दो बोरी आर एक दियो ओ हो हो वारे गोर्दन वा इस जो गोर्दन बोड़ो को ने जो बेंश करती के लिए दूद के लिए नहीं अपने बचों का बविश्य देखेंगे 15-15 सालों के बाद में बची नो ब्याव वेला चमुरी मांडाला तो चमुरी में चाना कटू लियावाला मराज तो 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 बादा में खरी क्यों का आने वाले 15 सालों के बाद में समय बहुत तेसो आवेला अपन हकिकत गवरी जरूत पड़ेला इसलिए अब इसे घर में गाई बाद लियावाला बोले गव माता की मारी बासा तो समझमायाए ना एक बार हाथ ख़ड़ा करो तक है केर शेंपार नी आवे आरेगा कोन ही आईचे शश्कर्त में बोलू मरतियो मांठ गमया मठतव हम्रत गमया अस्तो मांठ सद गमया भले गव माता की हम तो यहीं चाहते हैं कि हमारे जैसे सब बने क्यों मैं कताग दिन गावा मैं कला कताग दिन हाका करकर गवशोड़ा चला हूँ मैं भी तो चावा एक गाव में एक ओम प्रकास तयार हो जावे तो मा कात कोई बुरोशा को नहीं साब हाँ जिन्द stuffing DG में लिोड़ा बैटा है गाड़ी की DG में जिन्दreiben है इसलिए सब योन से मेरा यही आग रहा है कि ज्धा से जड़ा गवख्ती से जुड़े और सभी माताव मैनों से मेरा यही आग रहा है वह मात साहभ जी नहीं बताए है गरमे एक गाई रख लो आप 12 मिन तक एक गाई रख लेना यदि एक गाई रो खर्चों थानों नहीं पूरवे तो बार मिन गाई राकी रो डिगनालो टाबर मने बंदवा दी यह ना तो गरमे गाटों देदी हो मने वो गाटों में बर्बान तयार हूं आप कभी भी मुझे बोल देना जिता गाटा आएगा मैं बरूंगा आपको करिवा है जिता गाटा आएगा मैं बढ़ने को तयार हूं एक गरमे एक गाई बांद लेना कल सुबह से बांद लेना कल साइद बीजे हाँ बीज ना बात बढ़िया है कल बीजे देशी गाई गरमे लेना नागोर की वीर भूमी और माज सरस्वती का इपावन प्रांगन काम देनू विद्याले के अंदर आज के विशिष्ट अतिती पदम सरी हिमताराम जी नागोर नगर परिश्ट के चेर्मेन साहिबा संत सानिद्य गोपाला नंजी महाराज जानकिदाज जी महाराज और आसपास से पदारेवे समझ जन परतिनी दिगन सामने बिराजमान पितातुली बुजुर्ग जन, नोजवान सातियों, माताओं बेनों और प्यारे बचों सबसे पहले तो एक शाम गो माता के नाम के इस बहुत भवी और सुन्दर कारिकरम के आयोजन के लिए काम देनों शिक्षा परिवार और समस्त आयोजगों को दिल की गेरायों से बहुत बहुत धन्यवाद हार्दिक आबार कि इतने सुन्दर कारिकरम का यहां नागोर की इस वीर भूमी पे इनोंने आयोजन किया यह बदाई के पात्र हैं आज मैं आज साधियों का कारिकरम था आने में थोड़ी देरी हुई और यह मेरा परम सोबा किया है कि इस गो माता के कारिकरम में पहले मेरा कहीं बार का कारिकरम था और अभी आदे गंटे पहले ही मानने सांसत मोदे का फोन आया कि मैं अभी यह बार हूँ और थोड़ी तबियत भी ठीक नहीं है तो इस कारिकरम में आपकी उपस्तिती अपेक्षित है मेरा परम सोभा गिये कि इस पुनित कारिकरम में मुझे आने का उसर मिला इतना ही निवेदन मैं इस कारिकरम में करूँगा कि ओम जी मुंडेल और आज अपने मुखार बिंसे जो भी जो बजन संधिया के कारिकरम है आप लोगों को जागरत करने का जो परियास ये लोग कर रहे है ये जागरण का कारिकरम है जागरण का मतलब जागरती जागरती सब्दों के माधियम से है जागरती चाहिए दार्मिक हो आर्तिक हो, सामाजिक हो राजनितिक हो, जहां भी जागरती का मोका मिले आप लोगों को बर्सक परियास करना चाहिए क्योंकि 75 साल देश को आजाद वे हो गए और जो एक बीड़ा ओम जी ने मैं अकसर इनके कारिक्रमों में मुझे जाने का मोका भी मिला है कई बार ये जो गाई माता के लिए जो ये संगर्स कर रहे हैं वास्तों में ये सादुवाद के पात्र हैं और जितने भी संत मातमा जो हमेशा गाई माता की चिंता जो करते हैं और ये धरमसास्तर भी कहता हैं, यदि गाय नहीं बची तो परकर्ती भी नहीं बचेगी, तो निश्चित रूप से हैं, आप सब जो लोग जिनों ने ये बीड़ा उठाया गायी माता को बचाने का, और राष्ट्र माता गोसित करने का जो बीड़ा उठाया है, इतना ही पर लोग बेठा हैं, जिनको गाय को राष्ट्र माता गोसित करने में मेरे इसाब से बिलकुल ही जोर ने आये, एक कलम चलाने की बात है, लेकिन इस देश के अंदर सबसे बड़ी कमी जो मैं, एक जनपरतिने ती ओने के नाते हालां कि मुझे बात नहीं कहनी चाहिए, लेक गाय माता के नाम से हो देश के सरवच पद के उपर विराजमान है, उन लोगों की ये नेतिक जिमेदारी है, हम तो पूरे किसान परिवार के लोग हैं, यहां जितने भी माता हैं, बेन हैं, मेरे बंदू, बुजर्ग, जो पिता तो लिए बुजर्ग, आप सब लोग जो ब गाय के नाम पे पूरा देश और परति एक बच्चा बच्चा इस देश का गाय को राष्ट माता गोशित करने के लिए, हम सब आपके लिए कंदे से कंदा मिला के लड़ेंगे, तन मंदन से हमारा जो भी सेयोग होगा, हम सदेव आपके लिए ततपर रहेंगे, माता बेने भी बेठिये, थोड़ा जन परती नहीं दी हूँ, तो गाय के साथ साथ संसकारों की बात भी करूँगा, क्योंकि दरम की दूरी जो है, वो आप लोग हैं, जो माता बेने बेठिये, दरम सारा आपके नाम से चलता है, क्योंकि हम अमें पता है, हम भी जिन गरों से हैं, जिन मत्यमवर के लोग हैं, संसकार जो है, वो ही हमारी सबसे बड़ी पूंजी है, इसलिए मैं इतना ही नेवेदन माता बेनों से करूँगा, क्या आप बच्चों के साथ साथ बेटियों को पढ़ाएं, क्योंकि बेटियों दो गरों को रोसन करेगी, और अच्ची संसकारी शिक लेकिन मैं जन प्रतिने दियोने के नाते आप से इतना ही नेवेदन करूँगा, क्या नागोर को नशा मुक्ति का, ये एक बार मैं तो नेवेदन ओम जी से करूँगा, क्या भी गाई, राष्ट्र मता बढ़ जाए, उसके बाद नसाफ की जो परवर्ती लोगों में बहुत तेजी से बढ़ रही है, उसके लिए भी बहुत बड़ा अंदोलन हमें, इस नागोर की दर्ति से ही सुरूख करना पड़ेगा, क्योंकि हम किसान परिवार के लोग हैं, और एक बात छोटे भाई यो आप, इस बात को आप गिंड के गांट बांद लेना, कि यदि नसा हमार गरों में गुच गया, तो हमारे गर सारे सारे खोक ले हो जाएंगे, आपको इस बात का विसेज दियान रखना है, एक बार पूने, इस कारी करम के समस्त आयोजगों को, दिल की गेरहों से बहुत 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 दन्यवा सादुवाद, कि बहुत ही सुन्दर कारी करम का बहुत अच्छी बात है, इस सांसारिक मोव माया से हम केसे अलग चलके, और हमें एक अच्छा समय बिता सकते हैं, इसके बारे में भी हमेसा, आप लोगों को बताने का पूरा परियास करेंगे, एक बार तुने, परम पिता परमेसर से, आप सब लोगों के उच्वल भविश के सुख कामना परिशित करते हुए, इस कारिक कर्म का आयोजोगों को दिल की गेरायों से बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ, जै हिन राम राम साथ, बहुत बहुत धन्यवाद, मानने विदाइक मोदेख्यों सर, नराण जी पेनिवाल साथ, श्रीमान, हडमान जी, सत् बहुत धन्यवाद, मैं जिनके नाम की उद्गोषना कर रहा हूँ, प्लीज आम मंच पर आए, यह जो मुमेंटों आपने, शिक्सा परिवार के सदेशों ने जो बनाए हैं, यह किसको देंगे पिर, आपके लिए बनाए हैं, तो प्लीज मैं जिनके नाम बहुत रहा हूँ वो मंच पर आए, यह मुमेंटों लेके जाए, इस मर्ति चिन, हमेंसा याद रहेगा कि काम देनु सेना, काम देनु सिक्सा परिवार में जो जागरन हुआ था, उस परिवार न हमें यह मुमेंटों दिया, तो प्लीज, हडमान जी, सारण, उससे पहले मैंने जिनके नाम ग साब आगे आओ, प्लीज, हडमान जी, हडमान जी सार, क्या बात, बहुत बहुत दनेवाद, जैय हो, जैय हो, लेओ, जल्दी लेओ सुकरम जी गोदारा, पूरो सरपंच, उन्ट वालिया आपकी ओर से, एक्याउन सो रुपे मितु जी बहत्रा, सबापती मोद है आपकी ओर से, ग्यारा अजार रुपे, जोड़दार तालु से स्वागत सबापती मोद हैगा रगवीर जी भाटी साथ, पारसद मोद है, ग्यारा जार रुपे, मिकुजी राव, पारसद मोद है आपकी ओर से, ग्यारा जार रुपे ये सभी मंज़ पर आएं, आपका, ये इसमर्तिच्चे नवश से लेके जाएं गुर्देव जानकिदाजी मराज अपने आतों से देरे हैं, शिरीमान बाबुलाजी विश्णोई, सिव मोटर सेवम, सिवम कॉंप्लेक्स नागोर आपकी ओर से, 21,000 रुपे बोलो गुरु जंबेश्वर वगवान की, बोलो वीरतेजाजी महराजी की, बोलो अमरभुरा धाम की, बोलो सिरी जोरडा धाम की, धन्यवाद शिरीमान रामलाजी कच्छावा, जिवन बेरापकी ओर से, 11,000 रुपे मंच पर आएं, बाबुलाजी विश्णोई साहब आप ही मंच पर बदा रहे हैं बाबुलाजी विश्णोई साहब ने काम देनों को साला में, फ्यले एमूलेस बेट की थी, एक बाद पुने तालिश से स्वागत, पुने विश्णोई परिवार का शिरिमान मोती राम जी, जाड़िवाल बर्सिंग सर, 14 तालिया, आपके ओर से, 11,000 रुपे बर्सिंग सर से पदा रहें, मोती राम जी मंच पर आएं बर्सिंग सर, भीका ने, अभी, 2-2 सबतर पहले हमारा बर्सिंग सर में जागरन था, बहुती एक्तियसिक जागरन रहा है, शिरिमान रुगराम जी सर्पंच साब आप या आगे पदा रहो, बर्सिंग सर से एक परतिनिती मंच पर आजाएं, एक जणा, रुगराम जी आज सवा करोड रुपे, सवा करोड रुपे, लोग तो मन में भी नहीं जी क्यों पंच एक लाग बेला हुई, और ठेटी जाला बेला हुई, पंड़ा साब धन्यवाद देता हूँ, बर्सिंग सर को प्रणाम करता हूँ, आप रुगराम जी मंच पर बदा रहो, इधर साथ जा है, जाकर जी, गउशाला अध्यक्स चुनराम जी, आप ही मंच पर बदा रहे हैं, थोड़ा जल्दी आना मंच पर रहना, कारे करम बहुत लंबा है, बजन पूरी राच चने, आज बजन ही आना पूरी राच